इंडिया और एंडिये खेमे अपनी तयारियों में लग चुका है इस बीच मुख्यमंत्र नितिश कुमार ने अपने सहयोगियों से कहा है कि इंडिया नाम तो तय हो गया है और इसकी बौकला हट इंडिये में दिख रही है लेकिन केवल नाम तय कर लेने इस भर से कुछ नहीं होगा विगत बता दे कि विगत 23 जून को पटना और उसके बाद 17 और 18 जुलाई को बैंगलूरू में इज़ेपी विरोधी राजनेतिक पाठियों की बैठक के बाद गटबंधन का नाम इंडिया तय कर लिया गया सभी मानते हैं कि विपक्षी एक्ता की कवायद में सुत्रधार नितिश कुमार है हालाकि इंडिया बनने के बाद जिस तरह से एंडिया की ओर से प्रतिक्रिया सामने आई इससे नितीश कुमार को चिंता भी सताने लगी है उनका मानना है कि जल से जल गटबंधन के तमाम सहयोगियों को आपस में ये भी तै कर लेना चाहिए कि कौन कहा है और कितनी और किन लोकसभा सीटों पर लड़ेगा इसमें देर नहीं करनी चाहिए मुख्यमंत्र नितीश कुमार ने इस बात को खुले तोर पर मिजिया के सामने भी कही उन्होंने कहा इंडिया नाम तो तै हो गया है जिसकी बौकला हट इंडिये में है लेकिन केवल नाम भर से सब कुछ नहीं होगा जल्द से जल्द कौन कहा है और कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगा ये भी तै हो जाना चाहिए दरसल नितीश कुमार कारगिल विजय दिवस समारो में शामिल होने के लिए कारगिल चौक गांधी मैदान पहुँचे थे इसी दोरान जब उनसे सवाल पुछा गया कि लोग सभा में विरोधी दलों में केंद्र सरकार के खिलाफ और विश्वास प्रस्ताव लाया है इस पर आपकी प्रतिक्रिया क्या है इस सवाल के जवाब मिंतीश कुमार ने प्रधान मंत्री और एंडिये की सरकार पर जम कर हम मडिपूर में हालात कितने खराब है महिलाओ को किस तरह से बेज़त किया जा रहा है ऐसा कही संभव है क्या प्रधान मंत्री को सदन में इस तरह इस पर जवाब देना चाहिए लेकिन वो चुपी साध रखे है बोल नहीं रहे है इसलिए विपक्ष और विश्वास प्रस्त प्रधान मंत्री को कितना खत्रा हो चुका है यह सोच लिया जाए मेरी कोशिश का असर प्रधान मंत्री को अब खत्रा लगने लगा है विपक्षी दलों की एक्ता का स्वरूप दिख गया है और अब नाम भी सामने आ गया है विपक्षी दलों से भी मेरी लागतार आग रह है कि कौन डल कहां से लड़ेगा और कौन से लोक सभाच सीट से लड़ेगा ये भी जल्द से जल्द इसका फैसला कर लिया जाए तो चलिए फिलाल इस कबरें वस इतना ही और भी वीडियोज और अब्डेट्स के लिए आप देखते हैं न्यूस पॉनिश्ट